चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों यह आप यूप्यसी की तैयारी कर रहे है और दिल्ली जैसे किसी बड़े सहर में आकर तैयारी कर पाना आपके लिए समभव नहीं है या किसी बड़े coaching इस्टिचूट्स में admission लेके तयारी करना आपके लिए समभब नहीं है येकिन फिर भी आप UPSC की तयारी करना चाहते हैं और फाइनली select होना चाहते हैं तो ये वीडियो आपको अंत तक जरूर देखना चाहिए क्योंकि इस वीडियो के माधियम से मैं आपको ये समझाने वाला हूँ कि आप में और किसी बड़े coaching में admission लेके तयारी करने वाले student या दिल्ले में आकर तयारी करने वाले student के बीच बेसिकली क्या फर्क है अपनी बातों के सुरुआत मैं एक story से करूँगा सबसे पहले आप इस story को सुनें ध्यान से और समझने की कोशिस करें कि मैं क्या बताना चाहरा हूँ देखे तीन दोस्त थे तीनों दोस्त मचली मारना उनका पेसा था एक समुद्र के किनारे मचली मारने थे उसी क्रम में बहुत दूर से कहीं से प्रवचन की आवाज सुनाई दी कहीं सत्संग हो रहा था तो उनमें से एक दोस्त उनके दिमाग में एक खयाल आया कि क्यों ना प्रवचन सुनने के लिए वहाँ पे जाया जाया तो वह अपने विचारों को बांकी दोनों दोस्तों से शेयर किये और बताए कि मसली तो हम लोग डेली ही मारते हैं मसली तो मारना हम लोग का रोज का काम है क्यों आज प्रवचन ही सुन लिया जाये क्यों वहाँ पर जाकर कुछ धर्मकर्म की बातें कर ली जाये और तुम लोग वहां से सुनके आओ, जो मेरे में कमी रह जाएगी, वो मेरे को बता देना, तो यही हुआ, कि दो दोस्त तो वहां पर चले गए, प्रभचन सुनने, और तीसरा जो दोस्त था, वो यहीं रुख गया, और मसली मारने लगा, तो जो दोस्त, जो दोनों दोस्त वहां पर गये थे, उनमें से एक दोस्त काफी लगन से हर बातों को सुना, काफी ध्यान पूर्वक हर चीजों को समझा, और याद रखने की कोशिस किया अंद तक, लेकिन जो दूसरा दोस्त था, उसके दिमाग में सुरू से एक ही बात घूम रही थी, कि क्या पता, जो दो ध्यान से सुनने की कोशिस किया, हर चीजों को, जहां तक उसको आवाज आ रही थी, जहां तक वो समझ पा रहा था, हर चीजों को ध्यान से सुनने की कोशिस किया, समझने की कोशिस किया, और समझा भी बहुत कुछ, तो जब वापस तीनों दोस्त आपस में मिले, तो डिसक के दिमाग में ये बाते चल रही थी कि वो कितना मजली मार लिया होगा वह पार्टिसेपेट अच्छे से नहीं कर पा रहा था उसके दिमाग में कुछ था ही नहीं तो जब ये मजली मारने वाला दोस्तों से पुछाए कि भाई तुम तो वहां पर गए थे तुम क्यों ही कि तुम कितना यहाँ पर मसली मार लिये होगे और मैं कुछ समझ नहीं पाया तो बांकी दोनों दोस्त अफसोश जाहिर किये और फिर से उसको भी जितनी भी बाते वो दोनों सिखे थे उसको समझा दिये और ये मामला खतम हो गया तो अब इस स्टोरी को आप खुद से लिंक किजिए देखिए अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे है या किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे है जरूर नहीं की UPSC ही आप कर रहे हो यदि आप कहीं भी हैं पूरे विस्व में आप कहीं भी रह के त्यारी कर रहे हैं जो सबसे महतुपून बात है वो ये कि आप कितनी मेहनत से त्यारी कर रहे हैं कितनी लगन से त्यारी कर रहे हैं और कितना आपका ध्यान अपने काम पे है यदि आप सरीर से बेसक दिल्ली आ जाएं लेकिन किसी भी वजह से आप यहाँ पर ना पढ़ पाएं चाहे वो वजह कोई हो फैमली मेटर हो या यहाँ ना समझ पाना किसी बातों को हो या किसी भी तरह की बातों हो यहाँ आप अच्छे से नहीं पढ़ पाएं तो आप नहीं समझ पाएंगे चीजों को और आप घर पर ही हर चीजों को अच्छे से पढ़े मेहनत किये सही direction में आप आगे बरते रहे तो जरूर compete कर जाईएगा अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि वो क्या कारण है जिसकी वजह से घर पर रहकर त्यारी कर पाना मुस्किल होता है या आप में और दिल्ली जैसे किसी बड़े सहर में आकर त्यारी करने वाले student के बीच आकिर वो कौन सा अंतर है जिसकी वजह से बड़े coaching वाले या दिल्ली वाले अच्छा perform कर पाते हैं और self study करने वाले थोड़े से पीछे रह जाते हैं देखिए जहां तक मैं समझ बाता हूँ इसके मुखिरूप से पांच कारण है जो सबसे पहला कारण है वो है मेहनत दिल्ली में जो भी student आकर त्यारी करते हैं या किसी अच्छे coaching institute में admission लेके त्यारी करते हैं वो यहाँ पर काफी मेहनत करते हैं हर कोई यहाँ पर आपको मेहनत करने वाला मिलेगा बेसक उनका background जो भी रहा हो पहले से वो हो सकता है ना उतना ध्यान से पढ़ते हो लेकिन जो इतना बड़ा सपना लेके घर से इतनी दूर दिल्ली आया इतना खर्च कर रहा है तो वो पढ़ता है तो वो काफी यहाँ पर मेहनत करते हैं जिसकी वजह से selection का जो उनका ratio है वो कुछ ज़्यादा रहता है लेकिन सवाल यह है कि क्या आप मेहनत करने के लिए ready नहीं है क्या आप मेहनत नहीं करना चाहते हैं आप भी चाहते हैं मेहनत करना तो यदि आप भी मेहनत करना सुरू कर दें, उतना ही जितना कि कोई दिल्ली में आके कोई बड़े कोचिंग इस्टिचूट में तैयारी कर रहा हो, यदि आप खुद मेहनत करने के लिए ready हैं, तो ये अंतर मिट जाएगा, फिर ये कोई मुद्दा बनेगा ही ने, तो ये अं दिल्ली आते हैं, और किसी अच्छे कोचिंग इस्टिचूट में एडमिशन लेते हैं, तो वहाँ पर उनको जानकारी या नौलेज से कहीं जादा इन बातों का पता चल पाता है, कि किस तरीके से तैयारी किया जाए, सही अप्रोच क्या हो, सही स्ट्रेटजी क्या है, उन बातों को वह अच्छे से यहाँ पर समझ जाते हैं, और यही उनके सेलेक्शन में एक बहुत बड़ी भूमिका निवाता है, और मान लेजे कि यही आपको ही सही स्ट्रेटजी पता चल जाए, कि किस तरीके से तैयारी करनी है, कैसे पढ़ना है, किस तरीके से क्वेशन लिखा जाता है, या वर्ड का लिमिटेशन क्या है, या लिखने का सारा प्रोसेस अगर आपको पता चल जाए, यानि कि एक कम्प्लीट स्ट्रेटजी आपको पता चल जाए, तो फिर मैं नहीं समझता हूं कि जो सकेंड पॉइंट है, यानि कि जो गाइडेंस वाला पॉइ जो तीसरा अंतर है, वो अंतर है इस्टेडी मिटेरियल्स का, जो यहाँ पर आते हैं, उनको ये बात बहुत अच्छे से पता चल जाता है कि क्या पढ़ना है, और क्या पढ़ना है, इससे भी कहीं ज़्यादा उनको ये पता चल जाता है कि क्या नहीं पढ़ना है, एक ही सोच लिजे कि कितना ज़्यादा भटकाओ है अगर आप ये पता कर लें कि चार बुक को मेरे को बिलकुल छुना भी नहीं है चाहे कोई कितनी भी तारीफ कर दे और सिर्फ एक बुक को पढ़ना है तो आपकी सारी समस्याओं का जर ही खत्म हो जाएगा तो यहाँ जो तयारी करते हैं उनको ये पता चल जाता है कि भाई ये सम मेरे को नहीं पढ़ना और केवल इसको पढ़ना तो सही स्टेडी मैटेरियल अगर आपको मिल जाए उसकी जानकारी मिल जाए तो ये भी अंतर आप खत्म कर दिये ये भी अंतर खत्म हो जाएगा तो समझ लिजिए कि आप में और UPSC की तयारी जो दिल्ली आगे करते हैं उसमें कोई अंतर नहीं रहेगा यहां तक जो चौथा फर्क है वो है माहौल का आप खुद अनभव किये होंगे कि आप कई बार दिमाग में रखे होंगे क्यों ना इसी को कर लेते हैं पहले हलांकि मेरा ये इस्पर्ष्ट मानना है यदि आप एक जॉब सिक्योर करके इस फिल्ड में आते हैं तो ये बेटर है अगर आप अर्निंग का कोई जर्या फिक्स कर लेते हैं तो आप निस सिंथ होके तियारी करेंगे लेकिन इसके बावजुद मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि डावर्जन होता है भटकाओ होता है आप अपने टार्गेट से भटक जाते हैं अगर आप UPSC की तैयारी गंभीरता प्रवक्ष्ट शुरू करते हैं और कोई SSC जो बैंक कलरक में कम्पीट कर गया या पीओ बन गया या SSC क्वालिफाइक कर गया तो फिर से आप तुरंत मार्केट जाईएगा और एक SSC का बैंक का बुक खरीद के लेके आजाईएगा और उसको पढ़ना शुरू कर दीजेगा तो यदि आप बैंक ही की तयारी करना चाहते हैं तो पूरी तरह से उसी को कम्पीट कर लें और क्वालिफाइक कर जाएं फिर इस फिल्ड में आए और यदि आप इसकी ही तयारी करना चाहते हैं यूपीएसी की तो आप लास्ट तक डैवर्ट ना हो और घर पे रहने के बाद आप जिस माहौल में रहते हैं वहाँ पर ये नहीं हो पाता है आपके अंदर एक जो UPSC क्वाइलिफाइक करने का जो सपना है वो भी है लेकिन दूसरे की सफलता को देखके आपके भी अंदर एक तुरंट सफलता पाने की भी चाह जाग जाती है जिसकी वज़ा से आप काफी दुवधा की स्थिती में आ जाते हैं और बीच की स्थिती में आ जाते हैं ना इधर रह पाते हैं ना उधर रह पाते हैं तो सही माहौल यदि आपको मिलेगा या तो आप पूरी तरह से bank S.A.C. के ही माहौल में रह लें या पूरी तरह से U.P.S.C. के ही माहौल में रह लें तो यहां के student को जो benefit मिलता है वो यही मिलता है कि यहां हर कोई जो आसपस आपको मिलेगा generally वो U.P.S.C. की ही तयारी कर रहा होगा हलाकि ऐसा है नहीं यहां पर bank S.A.C. के भी तयारी करने वालों की कमी नहीं है हजारों लाखों इस्ट्रेंट यहां पर bank की भी तयारी करते हैं S.A.C. की भी तयारी करते हैं लेकिन इसके बावजुद है आपके दिमाग में U.P.S.C. ही घुमेगा और आप U.P.S.C. के ही विशाय में सोचेंगे अगर आप bank S.A.C. की विशाय में सोचेंगे तो bank S.A.C. की बाते घुमेगी अब आप YouTube पर जैसे मेरे ही चैनल से जुरे हैं यहां आप U.P.S.C. की आप दिन राद बात सुन रहे हैं तो कहीं न कहीं आपके अंदर U.P.S.C. से जुरे रहने की बात हैं चलती रहेगी या ऐसे ही बहुत सारे स्ट्रोथ हैं बहुत सारे market में books available हैं जो आपको encourage करेगा कि U.P.S.C. की तैयारी से भटकाव ना हो जो आपको encourage करता रहेगा आपको पृत्साहित करता रहेगा मैं खुद यही platform तैयार करना चाह रहा था कि एक ऐसा platform तैयार हो जहां हर student चाहे वो दिल्ली में रह रहा हो या दिल्ली के बाहर रह रहा हो चाहे वो आज तैयारी स्टार्ट किया हो या 5 साल, 7 साल, 8 साल पहले से तैयारी कर रहा हो हर student के लिए यह एक ऐसा platform हो जहां भटकाव बिल्कुल भी नहीं हो जहां वो सोचे तो सिर्फ U.P.S.C. की विशा में सोचे और यह माहौल आपको मिलता रहेगा खास करके मेरे तरफ से तो आपको मिलता ही रहेगा और इसके बावजूद बहुत सारे इसे श्रोत अवेलेबल हैं चाहे वो यूट्यूब पर आपको बहुत सारे इसे चैनल्स मिल जाएंगे या बहुत सारा ऐसा विबसाइट आपको मिल जाएगा जहां आप हमीसा UPSC के टच मेरा सकते हैं तो मैं यही कहूँगा कि माहौल बनाने से बनता है यदि आप UPSC की त्यारी करने वाले कुछ इस्ट्वेंट्स के आसपास रहें दिन रात उन्हीं के संपर्क मेरे तो ये माहौल खुद बखुद बन जाएगा बाकि मेरे संपर्क मेरे रहें मेरे जैसे बहुत सारे आपको स्रोत मिल जाएंगे उनके संपर्क मेरे अगर आप माहौल बनाने में काम्याब रहें तो ये भी फ़र्क मिट जाएगा आप में और UPSC की त्यारी करने वाले इस्टन के बीच ये भी अंतर खत्म हो जाएगा तो चार अंतर आप देखें जिसकी वजह से जो दिल्ली आगर अच्छे कोचिंग में त्यारी करते हैं वो कहीं न कहीं थोड़ा सा आगे रह जाते हैं दूर रहने वाले इस्टन के तुलना में और जो एक मातर अखरी अंतर बचा वो सबसे बड़ा अंतर है और वो अंतर ये है कि खुद में ये महसूस करना कि मैं दिल्ली में जाके त्यारी कर रहा हूँ इतने बड़े कोचिंग इस्टिचूट आके पर रहा हूँ तो मैं कोच कंपिट नहीं करूँगा तो कौन करेगा ये जो भावना पैदा होती है यहां आके जो ये कॉन्फिडेंस उनके अंदर रहता है यही कॉन्फिडेंस कहीं न कहीं उनको UPSC में बहुत हैल्प करता है अब आप जब दिल्ली से दूर रह रहे हैं तो इस अंतर को आप कैसे मिटा पाएंगे उस अंतर को मिटा सकते हैं आप अपनी एक्छा सकती से आपको अपने अंदर एक जिद पालनी होगी और वो यह जिद कि मैं UPSC क्वालिफाइक करूँगा और घर से ही करूँगा और पूरी दुनिया को यह बताओंगा कि घर से ही UPSC की तैयारी करके फाइनल सेलेक्शन कर पाना संभव है घर से ही UPSC को क्रैक कर पाना संभव है ये जिद आपको अपने अंदर पैदा करना होगा और जिस दिन आप इस जिद को अपने अंदर आत्मसात कर लिए अपने अंदर समा लिए तो फिर दुनिया की कोई बाधा ही नहीं बचेगी जो आपको UPSC कंपिट करने से रोक देगा तो मैं फिर से आपको कंसाइज कर दे रहा हूँ जो मैं पांच पॉइंट वोला यही पांच ऐसा अंतर है यही पांच ऐसा पॉइंट है जो आपको और एक दिल्ली जैसे सहर में आके त्यारी करने वालों के बीच खाई का काम करता है नमबर वन महनत जिसको आप करने के लिए मेरे समझ से तैयार है दूसरा अंतर सही गाइडेंस जिसको आप बहुत सारे श्रोत ऐसे अविलेबल अब हो चुके हैं जिससे आप जूर कर इस अंतर को मिटा सकते हैं तीसरा सही इस्टडी मैटेरियल की जानकारी ये अंतर आप मिटा सकते हैं लगातार किसी चैनल से जूर कर जहां आपको सारी जानकारी काफी इमानदारी पुरवक्त दी जाएगी कि किस बुक को पढ़ हैं और किस बुक को बिलकुल भी ना पढ़ हैं चौथा अंतर माहौल यदि आप खुद से उचित माहौल क्रियेट कर लिए अपने आसपास के इस्टेंट से संपर करके या UPSC से जुरा हुआ कोई वेब साइट या कोई चैनल को फोलो करके तो ये भी अंतर खत्म हो जाएगा और पांचवा कि वो आत्म विश्वास कि मैं दिल्ली में रह रहा हूँ उसको आप काउंटर कर सकते हैं अपने उस जिद्ध से कि मैं घर से ही कंपिट करके पूरी दुनिया को दिखाऊंगा कि UPSC के लिए किसी बड़े सहर में जाकर तयारी करने की कोई आवस्चेक्ता नहीं होती है घर से भी ये संभब है तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि इस पांच पॉइंट को जिस दिन आप अपने जीवन से मिटा दिए जिस दिन आप इसको पूरी तरह से खत्म कर दिए तो कोई वजह नहीं है कि आप UPSC कंपिट नहीं करेंगे तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सेर करें धन्यवाद